हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Tayari Karlo चैनल में। Tayari Karlo चैनल में हम दोस्तों इस सीरीज में बात करते हैं हिंदी व्याकरण की मास्टर वीडियो के अंतर्गत अद्भुत रस की। तो दोस्तों इससे पहले भी हमने कई सारे रस पर वीडियो देखी थी। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर हिंदी व्याकरण की मास्टर वीडियो प्लेलिस्ट को देख सकते हैं। और अगर आपने अभी तक चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, चैनल के प्लेलिस्ट में जाएं, हिंदी साहित्य और हिंदी व्याकरण पर आपको बहुत सारी वीडियोस देखने को मिल जाएंगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं अद्भुत रस की। तो इसमें हम देखेंगे अद्भुत रस की परिभाषा, भेद और उदाहरण। सबसे पहले परिभाषा देखते हैं। अद्भुत रस, इसका स्थायी भाव आश्चर्य होता है। जब व्यक्ति के मन में विचित्र मतलब अचानक कोई से अजीब से अथवा आश्चर्यजनक वस्तुओं को देखकर जो विस्मय आदि के भाव उत्पन्न होते हैं उसे ही क्या कहते हैं, अद्भुत रस कहा जाता है। इसके अंदर रोमांच, आंसू आना, कांपना, गदगद होना, आंखें फाड़कर देखना आदि के भाव व्यक्त होते हैं। सपोज कोई चीज़ आ जाती है, ओ my God ऐसे करके जो होता है उसमें होता है आश्चर्य। विचित्र अथवा आश्चर्यजनक वस्तुओं को देखकर हृदय में जो विस्मय आदि के भाव उत्पन्न होते हैं, इन्हीं भावों को, जो विस्मय आदि के भाव उत्पन्न होते हैं, इन्हीं भावों के विकसित रूप को अद्भुत रस कहा जाता है। इहाँ हुआ दूँ बालक देखा, मति भ्रम मोरी के आन बिसेखा, देखी राम जननी अकलानी, प्रभु हंसी दीन ही मधुर मुसुकानी। देखरावा मातही निज अद्भुत रूप अखंड, रोम रोम प्रति लागे कोटि कोटि ब्रह्मांड, ब्रह्मांड, कोटि कोटि ब्रह्मांड। यह पंक्ति है तुलसीदास जी की, अद्भुत रस के लिए है। स्पष्टीकरण देख लेते हैं। बालक राम को एक साथ ही दो स्थानों पर देखकर माता कौशल्या के मन में उत्पन्न होने वाला आश्चर्य ही स्थायी भाव है। यहाँ राम आलंबन है। राम का एक साथ दो स्थानों पर दिखाई देना तथा उनका अखंड रूप उद्दीपन है। कौशल्या का पुलकित होना, वचन ना निकलना तथा आंखें बंद करके राम के चरणों में सिर झुकाना अनुभाव है। भ्रांति, त्रास, वितर्क आदि संचारी भाव है। इस प्रकार इन पंक्तियों में अद्भुत रस की पूर्ण अभिव्यक्ति हुई है।
अद्भुत रस के अवयव कौन-कौन से हैं? सबसे पहले स्थायी भाव है आश्चर्य, आलंबन है विभाव, आश्चर्य उत्पन्न करने वाला पदार्थ या व्यक्ति। उद्दीपन है विभाव, अलौकिक वस्तुओं का दर्शन, श्रवण, कीर्तन आदि। अनुभाव है दांतों तले उंगली दबाना, आंखें फाड़ कर देखना, रोमांच, आंसू आना, कांपना, गदगद होना आदि। संचारी भाव है उत्सुकता, आवेग, भ्रांति, धृति, हर्ष, मोह आदि। स्थायी भाव है क्या है? अद्भुत रस का स्थायी भाव आश्चर्य होता है। क्या? आश्चर्य। जब व्यक्ति के मन में विचित्र अथवा आश्चर्यजनक वस्तुओं को देखकर जो विस्मय आदि के भाव उत्पन्न होते हैं उसे ही अद्भुत रस कहा जाता है। साहित्यकारों द्वारा अद्भुत रस की परिभाषाएं। हिंदी के आचार्य देव ने अद्भुत रस का यह लक्षण दिया है। आचरज देखे सुने विस्मय बाढ़त, चित्त अद्भुत रस विस्मय बढ़े अचल सचकित निमित्त। भरत मुनि ने वीर रस के वीर रस से अद्भुत रस की उत्पत्ति बताई है तथा इसका वर्ण पीला एवं देवता ब्रह्मा कहा है। विश्वनाथ के अनुसार इसके देवता गंधर्व हैं। विस्मय की परिभाषा सरस्वती कंठाभरण में दी गई है। विस्मयश्चित्त विस्तारः पदार्थातिशयादिभिः किसी अलौकिक पदार्थ के गोचरीकरण से उत्पन्न चित्त का विस्तार विस्मय है। तो यह किसमें दी गई है? सरस्वती कंठाभरण में। विश्वनाथ ने साहित्य दर्पण में इस परिभाषा को दोहराते हुए विस्मय को चमत्कार का पर्याय बताया है। चमत्कारश्चित्त विस्तार रूपो विस्मया पर पर्याया। अतएव चित्त की वह चमत्कृत अवस्था जिसमें वह सामान्य की परिधि से बाहर उठकर विस्तार लाभ करता है, विस्मय कहलाएगी। वास्तव में यह विस्मय या चमत्कार प्रत्येक विस्मय या चमत्कार प्रति एक गहरी अनुभूति का आवश्यक अंग है और इसीलिए यह प्रत्येक रस की प्रतीति में वर्तमान रहता है।
भानुदत्त ने कहा है कि विस्मय सभी रसों में संचार करता है। विश्वनाथ रसास्वाद के प्रकार को समझाते हुए कहते हैं कि रस का प्राण रस का प्राण लोकोत्तर चमत्कार है और इस प्रकार सर्वत्र संपूर्ण रसगर्भित स्थानों में अद्भुत रस माना जाना चाहिए। इस संबंध में उन्होंने निम्नलिखित पंक्तियां उद्धृत की हैं। कौन सी पंक्तियां हैं? रसे सारश्चमत्कारः सर्वत्राप्युनुभूयते तच्चमत्कार सारत्वे सर्वत्राप्युद्धते युद्धतो रसः तस्मादद्भुतमेवाह कृति नारायणो रसम। अर्थात सब रसों में चमत्कार सार रूप से स्थायी होने से सर्वत्र अद्भुत रस की ही प्रतीत होता है। अतएव नारायण पंडित केवल एक अद्भुत रस ही मानते हैं। मनोवैज्ञानिकों के अनुसार विस्मय मनोवैज्ञानिकों मनोविज्ञानियों ने भी विस्मय को प्रधान भावों में गृहीत किया है तथा उसकी प्रवृत्ति जिज्ञासा से बताई है। वास्तव में आदिम मानव को प्रकृति की क्रीड़ा स्थली के संसर्ग में भय एवं आश्चर्य अथवा विस्मय इन दो भावों की ही मुख्यता प्रतीति हुई होगी। कला एवं काव्य के आकर्षण में विस्मय की भावना। कला एवं काव्य के आकर्षण में विस्मय की भावना सर्वाधिक महत्व रखती है। कवि एवं कलाकार जिस वस्तु का सौंदर्य चित्रित करना चाहते हैं उसमें कोई लोक को अतिक्रांत करने का अतिक्रांत करने वाला तत्व वर्तमान रहता है जो अपनी असाधारणता से भाव को अभिभूत कर देता है। अंग्रेजी साहित्य के रोमांटिक कवियों ने काव्य की आत्मा विस्मय को ही स्वीकार किया था। अतएव अद्भुत रस का महत्व स्वयं सिद्ध है। साहित्य शास्त्रियों ने रस के विरोध एवं अविरोध का व्याख्यान किया है। रस के विरोध एवं अविरोध। पंडित राज ने अद्भुत रस को श्रृंगार एवं वीर का अविरोध बताया है। अर्थात उनके मतानुसार श्रृंगार तथा वीर के साथ अद्भुत की अवस्थिति हो सकती है।
विश्वनाथ ने संबंध प्रसंग में अद्भुत रस के विरोध या अविरोध के विषय में कोई उल्लेख नहीं किया है। वास्तव में उन्होंने रसास्वाद के निरूपण वास्तव में उन्होंने रसास्वाद के निरूपण के प्रकरण में अपने प्रति अपने प्रपितामह की सम, सम्मति उद्धृत करते हुए अपना मत भी व्यक्त कर दिया है कि अद्भुत रस की पहुंच सर्वत्र संपूर्ण रसों में हो सकती है। भानुदत्त ने अत्युक्ति, भ्रमोक्ति, चित्रोक्ति, विरोधाभास इत्यादि को अद्भुत रस में ही अंतर्भूत कर दिया है। सामान्यतया अद्भुत एवं हास्य रस में आपाततः साम्य लक्षित होता है, क्योंकि दोनों में लोक से वैपरीत्य भाव वर्तमान रहता है। लेकिन अंतर यह है कि हास्य में यह वैपरीत्य साधारण होता है और उसका कारण भी यत्किंचित ज्ञात रहता है, जबकि अद्भुत में वैपरीत्य का परिमाण अपेक्षाकृत अधिक होता है और उसका कारण भी अज्ञात रहता है। वस्तुतः दो विपरीत वस्तुओं के संयोग पर विचार करना ही विस्मय का मूल है। वस्तुतः दो विपरीत वस्तुओं के संयोग पर विचार करना ही विस्मय का मूल है। सूरदास का अद्भुत एक अनुपम बाग वाला प्रसिद्ध पद अद्भुत रस का सुंदर उदाहरण है। अद्भुत रस का आलंबन विभाव। अलौकिकता से युक्त वाक्य, शील, कर्म एवं रूप अद्भुत रस के आलंबन विभाव हैं। अद्भुत रस का उद्दीपन विभाव। अलौकिकता के गुणों का वर्णन उद्दीपन विभाव है। अद्भुत रस का अनुभाव। आंखें फाड़ना, टकटकी लगाकर देखना, रोमांच, आंसू, स्वेद, हर्ष, साधुवाद देना, उपहार दान, हाहा करना, अंगों का घुमाना, कंपित होना, गदगद वचन बोलना, उत्कंठित होना इत्यादि इसके अनुभाव हैं। अद्भुत रस का व्यभिचारी भाव। वितर्क, आवेग, हर्ष, भ्रांति, चिंता, चपलता, जड़ता, औत्सुक्त, औत्सुक्य प्रभृति व्यभिचारी भाव अद्भुत रस का वर्णन अद्भुत रस का वर्णन हिंदी के आचार्य कुलपति ने रस रहस्य नामक ग्रंथ में अद्भुत रस का वर्णन किया है, जहां उन्होंने जहां जहां अनहोने देखिए वचन रचन अनुरूप, अद्भुत रस के जानिए ये विभाव थ्रु अनूप। वचन कंप अरु रोम तनु यह कहिए अनुभाव, हर्ष शक चित्त मोह मुनि यह संचारी भाव। जेहिम ठा नृत्य कवित्व में व्यंग्य आचरज होए, ताऊ रस में जानियो अद्भुत रस है सोए। अद्भुत रस के भेद। पहला दृष्टि, दूसरा श्रुत, तीसरा अनुमति एवं चौथा संकीर्तित संकीर्तित। अद्भुत रस के उदाहरण। पहला उदाहरण है, ब्रज बछरा निज धाम करी, फिरी ब्रज लिखी फिरी धाम, फिरी इत लार्ख फिर उत लखे, ठगी बिरंची तिही धाम। पोद्दार की रसमंजरी में है यह पंक्ति। स्पष्टीकरण। वत्स हरण के समय ब्रह्मा द्वारा गोप बालकों तथा बछड़ों को ब्रह्मा धाम में छोड़ आने पर भी वे ही गोप और बछड़े देखकर ब्रह्मा को विस्मय हुआ। अतएव यहाँ दृष्ट अद्भुत रस की प्रतीति हो रही है। एग्जाम्पल दूसरा है, उदाहरण दूसरा, चित्त अलीकत भरमत रहत कहम नहीं बास, विकसित कुसुमन में अहै काको सरस विकास। स्पष्टीकरण है, यहाँ अनुमिति अद्भुत की प्रतीति हो रही है। विकच कुसुमों में ईश्वर की प्रभा के अनुमानज ज्ञान से उत्पन्न विस्मय पुष्ट होकर अद्भुत रस में व्यक्त हो गया है। उदाहरण है तीसरा, देख यशोदा शिशु के मुख में सकल विश्व की माया, क्षण भर को वह बनी अचेतन, हिल न सकी कोमल काया। अगला उदाहरण है, देख रावा मातही निज अद्भुत रूप अखंड, रोम रोम प्रति लगे कोटि कोटि ब्राह्मण ब्रह्मांड। तो दोस्तों यह थे हमारा अद्भुत रस, उसके उदाहरण, प्रमुख कथन, विभाव, अनुभाव, संचारी भाव। अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी अगले अन्य टॉपिक के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।